2022 में मार्च, अप्रैल, मई और जून में कौन-कौन से सेंटर की भर्ती आने वाली है। ये वीडियो दोस्तों आपके लिए एक अपकमिंग रिलेशन भर्तियों के ऊपर है कि कौन-कौन से सेंटर में भर्ती निकलने वाली है। और काफ़ी बच्चे के जो मैसेज हैं जो पूछते हैं कि हमें जो 3EME Centre की बताओ कि जो 3EME Centre की भर्ती कब तक निकल सकती है। अभी मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ, उसमें जो आपका एग्ज़ाम था अभी आपका जो एग्ज़ाम है नहीं हुआ है। आपको बता दूँ आपका जो एग्ज़ाम है नहीं हुआ है। मेरा खुद का फ्रेंड है जिसका जो एग्ज़ाम होगा वो क्लर्क में होगा और उसका एग्ज़ाम अभी तक यानी कि कोई डेट नहीं है तो उसका भी एग्ज़ाम नहीं हुआ है, ठीक है। तो अब जो आपकी रिलेशन भर्तियाँ हैं वो कौन से महीने में 3EME Centre की आ सकती है, काफ़ी बच्चों के मैसेज हैं, मैं आपको बता दूँ। और देखो एक यहाँ पर मैं आपको अपडेट दे देता हूँ एग्ज़ाम को लेकर, मैंने एक वीडियो भी डाली थी कल, आपको बताया था कि आपके लिए गुड न्यूज़ हो सकती है कि जो 27 मार्च को आपको डेट मिल सकती है एग्ज़ाम की। देखो मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि मैं ऐसे ही आपको हवा में बोल रहा हूँ, आपको पता होगा संसद में लोकसभा में आपको एग्ज़ाम और भर्ती को लेकर काफ़ी सवाल उठ रहे हैं। और अभी तक आपने ये जो डेढ़ एक साल में कहीं भी आपने नहीं देखा होगा कि मीडिया में भी आपके एग्ज़ाम को लेकर कोई भी सवाल नहीं उठाया था या कोई भी भर्ती को लेकर कोई भी सवाल नहीं उठाया था। पर दोस्तों यहाँ पर आपको पता होगा कि, अ, जो दस एक दिन बीत चुके हैं उनके भीतर भीतर दोस्तों आपको भर्ती को लेकर, आपके एग्ज़ाम को लेकर और एज रिलैक्सेशन को लेकर तो काफ़ी सवाल उठ रहे हैं, मीडिया में भी उठ रहे हैं, आज तक पे, एनडीटीवी पे और लोकसभा में। तो वहाँ पर आपके भर्ती और एग्ज़ाम को लेकर बहुत सवाल उठ रहे हैं। तो आपके लिए एक गुड न्यूज़ है कि आपको बहुत जल्दी भर्ती देखने को मिल सकती है। अब एक ये नोटिफिकेशन मैं आपको बता देता हूँ, ये जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसमें 3EME Centre की भर्ती के बारे में बोला गया है कि इसमें जो आपकी भर्ती है रिलेशन और स्पोर्ट्समैन की वो आपकी बहुत जल्दी करवा दी जाएगी, ठीक है। यहाँ पर देखो जैसे कि इन्होंने लिखा है कि जो आपकी 3EME Centre की जो रैली भर्ती है वो अप्रैल में स्टार्ट होगी। ये दोस्तों देखो अभी मार्च में आपकी जो भर्ती स्टार्ट हो जाएगी तो फरवरी में नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर अप्रैल में भर्ती स्टार्ट होगी तो आपको मार्च में नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो पहले तो दोस्तों इस सेंटर का एग्ज़ाम होना है वो होगा आपका 27 मार्च को। अभी देखो डेट तो आपकी कोई भी कंफर्म नहीं है या कोई भी ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पे कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। यहाँ पर भी आप जैसे आपको पता होगा रैली नोटिफिकेशन होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर, अ, आपको पता चल जाता है कि कोई भी भर्ती आती है या कोई भी एग्ज़ाम की डेट आती है तो सबसे पहले पाप यानी कि ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर पता चलता है। तो अभी कोई भी नोटिफिकेशन है नहीं और आपको बहुत जल्दी नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर। इस पर जो मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, कि आपका एग्ज़ाम उस दिन है, क्योंकि आपको पता है आपकी भर्ती को लेकर बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं और लाजमी है क्योंकि दोस्तों सबको वोट चाहिए तो आपको भर्ती भी करवानी है, एग्ज़ाम भी करवाना है, क्योंकि सरकार का यही रूल होता है कि जब उनको वोट चाहिए तभी वो कुछ काम करती है, तभी उनको वोट मिलती है, ठीक है। और यहाँ पर आपकी जो रैली दोस्तों मैं आपको बता दूँ जो 3EME Centre की हो सकती है आपकी मार्च और अप्रैल, ठीक है। वैसे तो दोस्तों यहाँ पर देखो मार्च तो मैं नहीं बोल सकता, फिफ्टी फिफ्टी रहेगा कि मार्च में होगी। बाकी दोस्तों अप्रैल में आपको यानी कि नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा अप्रैल से पहले, और भर्ती अप्रैल में हो सकती है। पहले एग्ज़ाम होगा, ठीक है। और इसकी मैं आपको पूरी जानकारी आपको पता दे देता हूँ, क्योंकि ये मेरा खुद का सेल्फ सेंटर है, 3EME Centre. मैंने इसमें तमाम जो भर्ती देखी है, मुझे इस सेंटर की पूरी जानकारी है, भर्ती कैसे होती है, क्या क्या प्रोसेस रहता है, तो ये जानकारी थी। और चैनल के साथ तो जुड़ जाना, जो भाई नया है वीडियो को पूरा देखा करो, आपको नॉलेज मिलती है, आपके लिए हम वीडियो बनाते हैं, ठीक है। और आगे वीडियो को ज़रूर शेयर करना। जय हिंद।